हेलो फ्रेंड्स, krishna ki rasoi में आज आपका स्वागत है। आज मैं अंडे की ऐसी नई रेसिपी लेके आई हूँ जो आज से पहले ना ही तो आपने बनाई होगी और ना ही खाई होगी। अगर आप एक बार देख लोगे तो बनाने के लिए मजबूर हो जाओगे। आपने अंडा मसाला, अंडा करी, ऑमलेट, अंडे की कई तरह की सब्जी खाई होगी, लेकिन आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ वो ना तो आज से पहले आपने कभी देखी होगी और ना ही बनाई होगी। इसलिए आप बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई में गर्म पानी किया है, दो ग्लास पानी को अच्छे से उबलने के बाद में इसमें एक चम्मच नमक ऐड किया है और अंडे को हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से उबाल लेना है। देखिए उबालने के बाद अंडे को ठंडे करके और इस तरह से सारे छील लेना है। ये रेसिपी बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही यूनिक और इतनी टेस्टी सब्जी बनेगी कि खाने वाले सभी पूछेंगे कैसे बनाई, और एक दो दर्जन अंडे भी आपके कम पड़ जाएंगे, इतनी टेस्टी ये सब्जी बनेगी। देखिए सारे अंडे को मैंने इस तरह से छील लिया है। छीलने के बाद में हमें इस तरह से बीच में अंडे के कट लगा के और जो अंदर वाला हिस्सा है, पीला हिस्सा, वो हमें अलग निकाल लेना है। वाइट वाले हिस्से को अलग रखना है और पीले वाले हिस्से को अलग निकाल लेना है। अब आपको लग रहा होगा कि पीला वाला हिस्सा यूज नहीं करेंगे, नहीं, हम वाइट और पीला दोनों यूज करेंगे, लेकिन अलग तरीके से बनाएंगे, इसलिए पहले इन दोनों को अलग-अलग कर लेना है। देखिए इसी तरह से मैंने सारे अंडे के पीले हिस्से को अलग प्लेट में निकाल लिया है और वाइट वाले हिस्से को अलग निकाल लिया है। अब जो वाइट हिस्से है उसे हम इस तरह से मैं कट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा जैसा भी आपको सही लगे वैसे आप इसे कट कर सकते हैं, जैसे भी आपको आसानी हो इस हिसाब से आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से काट सकते हैं। मैंने इस तरह से देखिए सारे अंडे को काट लिया है। इतनी टेस्टी सब्जी बनाएंगे कम समय कम सामान में कि देखते ही आप बनाने के लिए मजबूर हो जाओगे। देखिए दूसरी सारे अंडे को मैंने काट लिया है। अब दूसरी तरफ गैस पे कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का ऑयल ऐड किया है। अब ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई, आधा चम्मच हींग और एक चम्मच अदरक लहसुन को कूट के ऐड किया है। अदरक लहसुन को हमें अच्छे से ऑयल में भून लेना है। देखिए अदरक लहसुन को भूनने के बाद में इस पे बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया है और प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। प्याज को हमें पहले अच्छे से पका लेना है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च को भी हमें प्याज के साथ अच्छे से भून लेना है।
देखिए, इस सब्ज़ी में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको आठ से दस मिनट में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। और ना ही इसमें आपको किसी तरह का कोई झंझट है, फटाफट जैसे नौ सब्ज़ी बनती है आसानी से, उसी तरह से बस अलग तरीके से थोड़ी बनाएँगे, इसलिए आप बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से भूनने के बाद में इसमें मैंने एक टमाटर की ग्रेवी ऐड की है और ग्रेवी को भी हम अच्छे से पका लेंगे दो से तीन मिनट तक। तब तक पकाना है जब तक इससे ऑयल अलग ना होने लग जाए। तब तक फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। देखिए हमारे ये प्याज टमाटर सभी पक चुके हैं। अब इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इनको भी हमें अच्छे से मिक्स कर देना है ग्रेवी में। और अब इसमें जो मेन सीक्रेट है वो एक चम्मच दूध की मलाई ऐड की है। मलाई से इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। मैंने दूध की मलाई ऐड की है। अगर आप फ्रेश क्रीम या और कुछ यूज करना चाहें तो वो भी यूज कर सकते हैं। अगर आप दूध की मलाई तो हर घर में मिल जाती है, इसलिए आप दूध की मलाई ज़रूर ऐड करें, इससे सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। देखिए अच्छे से सारा मसाला पकने के बाद में मैं ग्रेवी वाली सब्जी बनाऊंगी, इसलिए मैंने एक कप पानी ऐड किया है और पानी को भी अच्छे से उबाल आने देते हैं वापस। देखिए अच्छे से पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने अंडे काट के रखे थे, अंडे के वाइट वाले हिस्से, वो पहले हमने ऐड कर लेने हैं। ध्यान रहे पीला वाला हिस्सा अभी ऐड नहीं करना है, केवल वाइट वाला अंडे का हिस्सा ऐड करके और अच्छे से मिक्स कर करे और ढक्कन लगा के तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है। देखिए तीन मिनट हो गए हैं, हमारे AndekiSabji लगभग बन चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अभी तो पूरे बनेगी तब तो इतनी टेस्टी लगेगी कि देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे अंडे के पीले वाले हिस्से। पीला वाला हिस्सा ऐड करके और अब मैं इसमें ऐड किया है फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इन्हें अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए फिर पका लेंगे। पीला वाला हिस्सा हमने बाद में इसलिए ऐड किया है क्योंकि अगर आप पहले ऐड कर देते तो ये मैश हो जाता और सब्जी का टेस्ट भी अलग हो जाता, सब्जी दिखने में भी अच्छी नहीं मिलती।
इसलिए अंडे के पीले वाले हिस्से को बाद में ऐड करेंगे ताकि ये मैश भी नहीं होता, जैसा कटा है वैसा ही रहता है और टेस्ट में सब्जी इतनी अच्छी लगती है कि खाने वाले सभी यही पूछेंगे कैसे बनाई। देखिए तैयार है हमारी ये अंडे की नई तरह की सब्जी। आप भी ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए दिखने में जितनी अच्छी लग रही है उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है हमारी AndekiSabji. इसे आप अंडा करी, अंडा मसाला, जो आपकी इच्छा हो वो बोल सकते हैं। रेस्टोरेंट की सब्जी भी फेल है इस सब्जी के सामने, इतनी टेस्टी ये हमारी AndekiSabji बनके है तैयार। आप भी ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। है ना बहुत ही आसान और मज़ेदारी मज़ेदार यूनिक रेसिपी AndekiSabji की, आप ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।